अम्दा बाद मा समस्ति ब्रामण परिवार द्वारास ने में लंकारे कर प्राख़ा मावें चुनमुख्योद देश ब्रामण समाज एक थाई देवोता राधा मोहन पांडे जी के प्रित्नों से आयजुत इसकार करम में आके बड़ी प्रसंता हुई बड़ा संदर प्रियास है कितने लोगों को इन विस्तारों में ही कठा करना एक बड़ा मुश्किल काम है और ब्रामणों को तो खास तोर से ही कठा करना है बड़ा मुश्किल काम लेकिंगे इन्हों ने अपने प्रयाज से अपने मित्रों के प्रयाज से एक बड़ी सभा यहां वायूत की है इनको अब इनन्दन देता हूँ और प्रासना करता हूँ कि इनको ताकत भगवान दे ब्रामन अपने आपको नए सिरे से उमर गठित कर रहा है मैंने अभी कहा कि हम अपने पुर्खों की कमाई पकिते दिन जिन्दा रहेंगे हमारे पुरोजों ने बड़े शास्र बनाए बड़े गरंत बनाए जरूर है किया लेकिन उसी का गाना गा करके हमारी अगली पीड़ी कहां जियेगी उनको भी कुछ करना होगा न तो अगली पीड़ी आज के युक्की भी पढ़ाई करे लोग दुनिया में चंद्रमा पर जा रहे हैं मंगल पर जा रहे हैं बड़ी बड़ी चीजें कर रहे हैं तो हम केवल भूत काल में जिंदा रहके अपनी अगली पीड़ी को आगे नहीं ले जा सकेंगे हमारी अगली पीड़ी भूत काल से सवक ले सीखे पुर्खों के किये गए कामों को ले करके आनंदित हो गर्व से के हमारे पूर्जोन के लेकिन हमें जो दुनिया दोड़ रह दन्यवाद। परिवार की तरफ से आज यह कारिक्रम रखा गया है। इस स्नेहमिलन के माध्यम से जो एक दूसरे को जाना पाचाना जाएगा, एक दूसरे को मिलेंगे जुलेंगे और साधी विबाकी बरवधु की समस्या दूर होगी। ऐसे कारिक्रम के लिए यह कारिक्रम रखा गया है। समाज को मैसेज देने के लिए खास रूप से समाज एकत्रित हो, संगठन मजबूत हो, संगठन मजबूत होगा तो समाज की सारी समस्याएं आसान होगी। कोई भी समाज जितना संगठित होता है, उस समाज की समस्या उतनी कमजोर होती है। समस्या सैनिपटने के लिए हमें संगठन होना अतियावस्यक ज़़ूरी है। सभी ब्राह्मन एक हो, हमारे संस्किती, हमारे आचन, हमारे सुलव संस्कारों के रक्षा हो, और सभी ब्राह्मनों में एकता हो, दूसरी बात, विवाहों के विशाय में भी ब्राह्मन सब परिशान है, इसलिए मन्च मनाया गया, सभी के ब्राह्मनों को, विवाहों की है और स्भी का यहाँ है एक ता के लिए हम सब राह्मन एख हैं जाओ इस देश में हर चीज संगतन से मुम्कीन है जैसे कि पांडेजी ने कहा कि इस देश में हर चीज एक संग के तरह के से चलेगी तो इस देश को मजबूती मिलेगी मैं बेठे सारे युवानों को यह आगरा करूँगा कि हम लोग अपनी जिम्मेदारी समझके इस समाज को कैसे एकत्रित करें कैसे सोशल मीडिया का उपयोग करके अपने समाज के बारे में लोगों तक अपनी बात पहुँचाए उस विशय पर ध्यान केंद्रित करें और मैं सारे परिवारों से निवेदन करूँगा कि अपने समाज के गुन और अपने कल्चर की बात अगर हम लोग अपने बीच में रखेंगे तो इस समाज को एकत्रित होने से कोई नहीं रोग सकता मैं अपना परिचाए सिर्फ आपको ये दो लाइन में दूँगा कि ब्राम्मनों की जब बात हो रही थी और काफी बड़े बड़े लोगों ने उस विशय पर बोला अहमदाबाद पूर्व लोग सभा से 26 साल की मेरी उम्र है और मैंने चुनाओ जब लड़ा तो मुझे अपने समाज का जो प्यार और सम्मान मिला आज उसका रूंड चुकाने के लिए शायद मेरे पास शब्द कम है पूरे समाज ने एक होके और मुझे सहयोग किया और आज इस काबिल बनाया कि मैं आपके बीच में आके दो शब्द कह सकूँ मैं आप सभी को फिर से इस मंच से नमन करता हूँ और आने वाले समय में युवाओ द्वारा ब्रह्म समाज को एक प्रतिष्टिट और सामाजीक संगठन बना के आपके बीच में पेश करूँगा धन्यवाद भारत माता की जय जय परशुरांग प्रसून धूली दोरानी विदू शरांग्रिपीठ भूब जंगराजमालय निवद्ध जात जूत कास्याइच जाय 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 धाम्च कोड़ बंदु शेकर ललाट चत्वरत ज्वलत धनन जय तुलेंग भानि पीत पंच सायक नमन निलिंपना यकम सुदा मयूख लेख वि किशार चांद्र शेकर रति प्रतिक्षिनम्म शैल श्रंग संभिसाल चता जूद चांद्रभाज गंग की तरंग माल विमल जाल राचे लोचंत्र चलाल लाल चंदन की घौरी जाल गोंगों सिंदर उलाल प्रकत युगल राचे बंबंबंबंडमरुबाज नाध बेद इस जगा पर मधारे होए समस्त्र